Hello guys, welcome back to my new video. हम बात करने वाले हैं NIFTY 50 के बारे में कि कल की प्लानिंग आपकी क्या होनी चाहिए NIFTY 50 में, because आज तो मूवमेंट बढ़िया नहीं मिला मार्केट के अंदर, because market था साइडवेज। फिर भी हमने थोड़ा बहुत प्रॉफिट बनाया, यानी कि हमारे मेंबर्स ने कुछ कुछ प्रॉफिट बनाया है, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। बट आज का जो ग्राफ आपको देखने को मिल रहा है, जो कैंडल्स देखने को मिल रही है, बहुत ही बेकार। और यहाँ पर कल किस तरीके से ट्रेडिंग होगी वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होने वाला है, ठीक है। तो जल्दी से देख लेते हैं आप लोग को ट्रेड कहाँ पे दिए थे मैंने। सो गाइस, हम आ चुके हैं अपने टेलीग्राम के ऊपर, इसकी लिंक आपको मिल जाएगी हमारे डिस्क्रिप्शन के अंदर। नोटिस करने की बात जो है वो बता देता हूँ, 1.6 के सब्सक्राइबर वाला ही चैनल ज्वाइन करना, और ये चैनल आपके लिए बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर जो आपको मिलेगा उसके बाद आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन कहीं और मत ज्वाइन हो जाना, फेक चैनल भी है, इसलिए बोल रहा हूँ मैं आपको। सबसे पहले हम देखेंगे आज का मेंबर्स का प्रॉफिट, जो कि काफ़ी कम है। It's fine, कोई बात नहीं, क्योंकि कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है। 786 का प्रॉफिट, 1184 का, 897, 1205, उसके बाद 8132 का ओवरऑल प्रॉफिट, ये सब सुबह का ही प्रॉफिट है। उसके बाद 1500 का प्रॉफिट, ये हमारा NIFTY 50 का आफ्टर 1 पीएम ट्रेड जो चला नहीं, यानी चला नहीं इन द सेंस ट्रिगर ही नहीं हुआ। एक और ट्रेड दिया था पुट साइड में, ये भी नहीं ट्रिगर हुआ। उसके बाद bank nifty का जो ट्रेड दिया था वो 50 पॉइंट ही चला। अब आप लोग को मैंने मॉर्निंग में दिया था एक स्केल 50 पॉइंट का, 45,700 के नीचे 50 पॉइंट यहाँ पर आपका स्केल बना। उसके बाद मैंने एक और आपको स्कैल्पिंग दी थी, wait a minute, bank nifty 46,090 के नीचे पुट साइड में स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी छोटे एसएल के साथ दो बज के सत्रह मिनट पे दिया है, दो बज के छब्बीस मिनट पे साठ पॉइंट इधर मिल भी चुके थे। अब एक और चीज़ आपको दिखाना क्या चाहूँगा, कल का दिन दिखाना चाहूँगा आप लोग को, सो that आपको समझ में आए कि पैसा तो बनता है जब आप अच्छा काम कर रहे हो। ये देखो, ये फेक चैनल है, आप लोग को दिखा देता हूँ, मेरे ही नाम से 500 सब्सक्राइबर भी हैं, और मैं कभी यूएस यूएस मार्केट में, बिटकॉइन में, ये सब में नहीं आपको कोई सजेशन देता हूँ। प्रॉफिट देखिए कल का, कल का प्रॉफिट देखिए आप, शानदार शानदार 3000, ठीक है, 5000 देखिए प्रॉफिट, ठीक है, देखिए और, और दिखाता हूँ, देखिए देखिए 6000, 6000 और देखिए 5000, 4500, 4300, 200, 532, ये हमारे कल का प्रॉफिट है, ठीक है, देख सकते हो आप लोग। पॉइंट is, पैसा बनेगा जब मार्केट मूव करेगा। यहाँ पे पिन कमेंट में आप जाके मेरी ट्रेड्स देखिए, आपको समझ में आ जाएगा क्या धमाकेदार ट्रेड मैं देता हूँ। लेकिन मार्केट अगर मूव नहीं कर रहा है तो हमारा काम है कि उस मार्केट से दूर रहो। दूर इसलिए रहना होता है सो that आपका लॉस ना हो। जो आपने पहले पैसा कमाया है ना, वो स्टॉप लॉसेज हंटिंग में ना जाए और आप रिकवरी के चक्कर में लॉस ना करें। ये जो आपको पूरा मार्केट देखने को मिल रहा है ना, एकदम बकवास मार्केट, इसमें बस लोगों के एसएल हंट होते हैं, लोग लॉस करते हैं, जो डेस्परेशन में ट्रेड करते हैं उन लोगों का यहाँ पे होता है लॉस। जो सब्र के साथ काम करते हैं वो यहाँ पे काम ही नहीं करते हैं, समझ रहे हो। अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिली थी मार्केट में? अपॉर्चुनिटी मिली थी मॉर्निंग में ये, जिसमें हमने पैसा बनाया इसके अंदर भी और bank nifty के अंदर भी, ठीक है। साठ सत्तर पॉइंट फॉल किया था लोगों ने, जो जो छोटा छोटा बनाया वो बनाया। मार्केट ने अपने जो कल का छोटा सा लो था, मैंने इसके नीचे आपको क्या बोला था कल, मैंने बोला था इसके नीचे हम पुट साइड में जाएंगे, लेकिन मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे ले लिया सपोर्ट। अगर ये सपोर्ट नहीं लेता तो हमें एक बढ़िया फॉल यहाँ तक का और देखने को मिल जाता, बट कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने इस जोन में ट्रेड नहीं किया तो बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि मैंने आपको बोला था इस जोन में ट्रेड नहीं करने के लिए कल भी। यहाँ पे देखो, मैं आपको बार बार एक चीज़ बताता हूँ कि जब भी ये विक्स बड़ी बड़ी बनती हैं ऐसे टाइम में आपको ट्रेड नहीं करना होता है। ये आपका थोड़ा सा सॉरी ये आपका थोड़ा सा ट्रेडेबल एरिया आया था जहां पर आप ट्रेड कर सकते थे। यहाँ देखो विक्स छोट विक्स हैं ही नहीं या छोटी छोटी हैं। ये एरिया आपका फुल ऑन बकवास था। ऊपर से आज था एक्सपायरी, तो एक्सपायरी के दिन का सीन क्या है ना, प्रीमियम डिके होता है एंड प्रीमियम डिके की वजह से ना अगर मार्केट साइडवेज भी है ना तो भी आपने जिधर बाय किया है वहां से धीरे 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 आपका जो प्रीमियम है वो डिप करता चला जाता है और आप ओवरऑल लॉस में चले जाते हैं, ठीक है। ये एक मोमेंटम आया था यहाँ पर, अगर आप ट्रेंड लाइन डालते कुछ और उसके बेस पे अगर आप ट्रेड करते तो आप इसको कैप्चर कर सकते थे, लेकिन ऐसा हर कोई नहीं कर पाता। रियलिटी ये बता रहा हूँ, क्योंकि इतना घटिया मार्केट के बाद आदमी एक कंफर्मेशन चाहता है कि ओके क्या मार्केट ऊपर जाने वाला है, तो वो एटलीस्ट इस कैंडल का वेट करेगा, then इस कैंडल में जो भी उसका थोड़ा बहुत पैसा बनेगा बनेगा, लेकिन मार्केट रिवर्स कर गया, ठीक है। तो ये चीज़ भी समझनी है। हमारा जो ट्रेड था, हमने पुट साइड में कहीं यहाँ पे ट्रेड प्लान किया, कॉल साइड में यहाँ पे ट्रेड प्लान किया, ना ये एग्जीक्यूट हुआ ना ये एग्जीक्यूट हुआ। एग्जीक्यूट एक होने वाला था ट्रेड ये वाली कैंडल में, जो सेकंड कैंडल है ना, लेकिन इस टाइम पे क्या हमको, मेरे को चाहिए थी एक ग्रीन कैंडल, यानी कि एक छोटा सा एसएल। अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे मार्केट फॉल किया, मार्केट यहाँ रुका, ये वाली कैंडल नहीं, मुझे यहाँ कहीं पे कैंडल चाहिए थी, तब आपको एक ट्रेड यहाँ पे मैं अपने मेंबर्स को देता, बट वो नहीं हो पाया। अब नहीं हो पाया, नहीं हो पाया। प्लानिंग तो हम बहुत सारी करते हैं मार्केट में, क्या सब चलती हैं क्या? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब कल की प्लानिंग क्या होनी चाहिए, तो एक बड़ा जोन आपका बन चुका है जिसमें आपको बहुत ही संभल कर ट्रेडिंग करनी है, या मैं बोलूँ आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है, इसके बाहर ही आप ट्रेड प्लान करिए। अब वो लेवल क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये लेवल है 21,950, यानी कि ये वाला लेवल जो आपको कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट लेवल है ये वाला, यानी कि 21,800। अब ये 150 पॉइंट है। अब इसके अंदर ट्रेड वही कर सकता है जो एक्सपीरियंस बंदा है। मैं बोलूँगा जो नए बंदे हैं प्लीज़ आप इसमें नो ट्रेड जोन मार्क कर दो और इधर कुछ मत करना। अगर मार्केट कल इधर ही रहे तो अवॉइड कर लेना इस रेंज को, ठीक है। उससे क्या होगा, आपका पैसा बचा रहेगा। जब इस तरीके का ट्रेंडी मार्केट आएगा उस टाइम पे आप पैसा बना पाओगे, ठीक है। हमारा मार्केट अगर अब अब मैं बात करने वाला हूँ जो एक्सपीरियंस लोग हैं वो, अगर हमारा मार्केट कल इस लेवल के नीचे निकलता है 21,880 के नीचे, तो हमें क्या लेवल छोटे मोटे देखने को मिल सकते हैं? हमें देखने को मिल सकते हैं 840, 820 और 800 के लेवल, ठीक है। ये लेवल हमें देखने को कब मिलेंगे? जब हम इस लेवल के नीचे निकलेंगे, ठीक है। ये वाले लेवल हमें ये एरिया कैप्चर करेगा कौन? जो एक्सपीरियंस बंदा है। जो नया बंदा है वो कुछ भी नहीं करेगा इस एरिया में। तो बिल्कुल एक्सपीरियंस हो या नया हो, किसी को ट्रेड प्लान करना ही नहीं है। मार्केट को कहीं एक मोमेंटम दिखाने दो, मार्केट को एक डायरेक्शन क्लियर करने दो कि वो किधर जाना चाहता है। सपोज अगर उसको ऊपर निकलना है, 22,000 के लेवल टच करने हैं, तो वो हमें बताएगा कि भैया मैं ऊपर निकल रहा हूँ, मुझे बाय करो, जल्दबाजी मत करना, बस ये बोल रहा हूँ। देखो मार्केट ने कल भी अपसाइड का मूव दिखाया है और आज भी अगर आप ओवरऑल देखोगे तो अपसाइड का ही मूव है मार्केट के अंदर, लेकिन हर दिन ऑप्शन बायर का दिन नहीं होता है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है। कभी-कभी मार्केट आपके ऐसे लेता है। तो अपसाइड की बात करें तो अगर हम 21,950 के ऊपर निकलते हैं कल, तो हमारे टारगेट हैं 22,000 और 22,050 के टारगेट, ठीक है। ये टारगेट लेके हम अपसाइड का काम करेंगे और डाउन साइड 21,800 तक इजीली मार्केट आ सकता है, और बोलूँ तो 21,750 तक भी हमारा मार्केट जा सकता है फॉर the down side, ठीक है। इन लेवल्स के साथ हम काम करने वाले हैं कल के दिन। सिंपल स्ट्रेटजी है, इस स्ट्रेटजी पे बने रहना, आपका छोटा मोटा ज़रूर प्रॉफिट होगा, लॉस नहीं होगा। बाकी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, सारे अपडेट आपको इधर मिलते रहेंगे। ट्रेड भी मिलेगा bank nifty का स्कैल्पिंग के लिए, जो छोटे पैसे से काम करते हैं उनका फायदा उधर हो सकता है। पहले पैसा कमाओ छोटा छोटा, उसके बाद मेरे से कनेक्ट करो, फिर मैं आपको सिखाऊंगा। कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछ लो, मैं उसका आंसर आपको करके दूंगा। Thank you very much, मिलते हैं आप लोग को कल।